नमस्कार दोस्तों स्वागत आज फिर आपका इस नए वीडियो में और आप आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ प्रोड़क्टिव ज़रूर कर रहे होंगे जिस तरीके से दोस्तों हम लोगों के जीवन के लिए सबसे ज़रूर है oxygen सेम उसी तरीके से बाइक के लिए भी सबसे ज़रूर इंपोर्टेंट जो चीज है that is oxygen, air intake so air intake को जब हम बढ़ाते हैं बाइक के अंदर तो कही ना कहीं बाइक की performance भी बढ़ती है इसी वज़े से लोग अपनी bikes के अंदर, cars के अंदर performance air filter लगाते हैं हम लोगों ने भी अपनी hunter के अंदर scholar का performance air filter डाला हुआ है लेकिन एक और एक चीज है आज जिसको हम install करेंगे अपनी hunter के अंदर जिसके बाद जो overall air intake है, bike के अंदर वो बढ़ जाएगा और bike की जो performance है, वो भी ज़रूर थोड़ी बहुत enhance होगी अब वो क्या है, वो मैं आपको बदाएता हूँ, दोस्तों ये है MK Designs का air filter cap इसको stays to air filter cap भी बोलते हैं, ये आपको easily Amazon पे या MK Designs की website पे, official website पे मिल जाएगा दोनों के ही link मैं आपको description box में दे दूँगा, इसका कीमत मेरको पड़ा है, मैंने ये Amazon से order किया था, 7500 रुपे ये जो cap है दोस्तों, ये जो cap है आप देख रहे हैं, बीच में इसके अंदर यहाँ पे hole है अब यहाँ से जो stock cap होता है, वो कही ना कहीं उतना air नहीं जा पाता है, क्योंकि उसमें जो air जाने की space होती है, वो कम होता है यहाँ पे यह पूरा जो है, यहाँ पे बीच में इसके अंदर space है, तो इसको हम install करने वाले हैं, आज इस वीडियो में आपको बजाना वाला हूं मैं कि कैसा response है, इसको लगाना अपनी बाइक में वर्थ है भी या नहीं तो प्लीज दोस्तों, वीडियो में एंट तक जरूर बने रहे हैं, अगर आपको यह topic इंट्रेस्टिंग लगता है, तो अगर वीडियो अच्छा रहा है, वीडियो लाइक कर दीजेगा, और ऐसा ही genuine informative content in future भी देखना चाहते हैं, तो अपने चैनल को subscribe जरूर से कर हम लोगा चल रहा है अभी 365 डेज, 365 वीडियो का चैलेंज, जिसमें डेली साम को 5 बजे एक वीडियो आता है, तो अभी मैं start करता हूँ इसकी installation, उससे पहले अगर आप Instagram पे मेरे साथ जूड़ना चाहते हैं, तो आप जूड़ सकते हैं at direct bikebone21, जहां पे हम बातचीत कर सकते हैं, किसी भी customization, modification के बारे में, किसी भी accessory के बारे मेरे पास में भी बहुत सारी accessories available होती हैं, तो आप directly बातचीत कर सकते हैं, and मैं आपको promise कर सकता हूँ कि best discount offer मैं आपको दिलवाद दूँगा, तो इसको खोलने के लिए दोस्तों, यहां पे कुछ इसके nut है, वो खोलने है, उ आपको दिखाता हूँ कि इसमें, and stock, जो इसका क्या पाता है, उसमें क्या differences है, कि एर फिल्टर एसेम्बली खोलने के लिए दोस्तों, आपको यह दोनट खोलने पड़ेंगा, जो कि आप इस तरीके के किसी भी kit से, आप खोल सकते हैं, very easily, मेरे पास में स्टेलने का यह kit है, क्योंकि मेरे को bikes में, modifications, restoration काम करना अच्छा लगता है, तो यह काफी helpful होता है, अगर आपके पास नहीं है, तो आप भी मंगवा लीजी है, अगर आप भी अपने हाथों से इस प्रकार के काम करना चाहते हैं, तो यह खुल गया है, दोस्तो काफ है, इसको खोलने के लिए आपको यहां पे पीन नट है, इनको भी आपको खोल लेना है, तो यह खुल के बाहर आगया दोस्तो अपना स्कॉलर का पफॉर्मेंस एयर फिल्टर, यह आप देख सकते हैं, ग्रीन कलर का है, यह है अपना स्टॉक काफ जो होता है, यह जो है दोस्तो यह है, यह है स्टॉक कैप, यहां से एयर जाने का स्पेस केवल यह इतना है, अगर मैं इसकी बात करूँ, अगर मैं इसकी बात करूँ दोस्तो तो आप देख सकते हैं, इसके अंदर पूरा यह स्पेस है, यह प्लास्टिक का बना हुआ है, यह जो है दोस्तो में आ रहा हूं हम रेली वेरी सॉरी दोस्तों उसके लिए क्योंकि तूफान का मौसम है बट यह डिफ्रेंसे यह प्लास्टिक का है यह जो है यह यह अलमुनियम का है पाउडर कोटेड है यह क्वालिटी वाइस काफी अच्छा लग रहा है बट जो इसका प्राइज है करते हैं हम पटापट से कर दोस्तों तूफान आ गया है बहुत तेज यहां पर हमने अपनी फिटिंग्स कर ली है फटा फट से मैं यहां से निकलता हूं गहर एंड घर पहुंचके आपको आगे की चीज़े बताता हूं प्राइज बताता है